omshanti. आज हम बाबा से सर्व संबंधों की अनुभूति करेंगे। उसके लिए सबसे पहले स्वयं से पूछें कि मुझे पूरे दिन में किसकी याद ज़्यादा रहती है, कौन सा संबंध मुझे अपनी तरफ जास्ती खींचता है। अंतर्मन में जांच करें, क्या मुझे बाबा की ही याद रहती है? सिवाय बाप के और तो कुछ याद नहीं आता। लौकिक संबंधों से नष्टो मोहा बने हैं। अगर कोई व्यक्ति, वस्तु या वैभव याद आते हैं तो जरूर हमने बाबा से सर्व संबंध नहीं जोड़े हैं। हद में ही बुद्धि फंसी हुई है, इसीलिए बाबा की याद कम आती और दूसरों की ज़्यादा। ध्यान रहे, बाबा की याद हमें तभी रह सकती है जब हमने बाबा के साथ सर्व संबंध जोड़े हों, उनसे सर्व संबंधों का रस लिया हो। बाबा ने कहा है, बच्चे, यदि एक भी संबंध की कमी रह गई तो उसी संबंध से धोखा खा लेंगे।
तो आओ बाबा के साथ सर्व संबंधों का गहराई से अनुभव करें। वास्तव में तो हमारा अनादि संबंध एक बाबा के साथ ही है, बाकी सब संबंध जन्म बाई जन्म बदलते रहते हैं। एक बाबा ही है जो सदा से मेरे हैं और मेरे रहेंगे। कितनी बड़ी बात है, कितना नशा चढ़ जाता है यह बात सुनकर कि भगवान मेरा है। मैं कितनी भाग्यवान आत्मा हूँ। भगवान के साथ मेरे सारे रिश्ते हैं। एक बाबा ही मेरा सर्व संबंधी है। और अभी कितना श्रेष्ठ समय चल रहा है जो मैं आत्मा बाबा के साथ उन सभी संबंधों की अनुभूति कर सकती हूँ। तो आज ही संकल्प कर लें कि मुझे बाबा को सारा दिन भिन्न भिन्न संबंधों से अपने साथ रखना है, उनके साथ रहना है, उनकी याद में रह हर कर्म करना है। खाना, पीना, उठना, बैठना, यहाँ तक कि सोना भी बाबा के साथ है, उनकी याद की गोदी में।
तो चलिए सबसे पहले अनुभव करेंगे शिव बाबा को पिता के रूप में, बाबा रूप में। भक्ति में भी हम आत्माएं उसे परम पिता या गॉड फादर कहकर पुकारती आई हैं। जैसे एक बच्चे को अपने पिता पर कितना नशा रहता है, मुझ आत्मा को भी अपने अनादि अविनाशी पिता पर इतना ही नशा है। कल्प की सबसे श्रेष्ठ वेला इस संगम युग पर स्वयं शिव बाबा पिता के रूप में मेरी पालना कर रहे हैं। जब से बाबा के बने कोई भी चीज की कमी कभी अनुभव नहीं की, बस मिला ही मिला है। सर्व प्राप्तियां हो गई। मीठे बाबा, कितना प्यार आपने मुझे दिया है। दुनिया का कोई भी पिता ऐसा बेहद का प्यार, सच्चा रूहानी प्यार अपने बच्चे को दे नहीं सकता। मुझ आत्मा ने भी पूरे जीवन में कभी भी किसी से इतना प्यार अनुभव नहीं किया। प्यार का सागर शिव बाबा, जिसे सारी दुनिया भगवान मानती है, पूजती है, वह मेरा पिता है। इस स्मृति मात्र से ही मैं आत्मा खुशी में झूम उठती हूँ।
तुम्हारा प्यार हो बाबा, हो बाबा। तुम्हारा प्यार ओ बाबा सुखों का सार देता है।
तुम्हारा प्यार ओ बाबा सुखों का सार देता है।
तुम्हारी याद में खुशियों का सब संसार मिलता है।
तुम्हारी याद में खुशियों का सब संसार मिलता है।
तुम्हारा प्यार ओ बाबा, तेरे हाथ में जिसने हाथ अपना दे दिया बाबा, तेरे हाथ में जिसने हाथ अपना दे दिया बाबा, तेरी राह में चल कर साथ तेरा ले लिया बाबा, साथ ले लिया बाबा।
कमल के फूल सा जीवन जगत में उसका खिलता है। तुम्हारा प्यार ओ बाबा। नजर जिनकी सदा तुम पर बसे, जिस दिल में बस तुम हो। नजर जिनकी सदा तुम पर बसे, जिस दिल में बस तुम हो। बने पावन सरस जीवन, दिखते बस तुम ही तुम हो, दिखते बस तुम ही तुम हो। तेरी पलकों की छाया में हमेशा वो तो पलता है। तुम्हारा प्यार ओ बाबा। जिसे तू मिल गया बाबा, नशा नारायणी उसको। जिसे तू मिल गया बाबा, नशा नारायणी उसको। नहीं दुनिया का फिर कोई आता रास शे उसको, आता रास शे उसको। गगन में पंछी बन उड़ता, सितारों पर वो चलता है।
तुम्हारा प्यार ओ बाबा सुखों का सार देता है। तुम्हारी याद में खुशियों का सब संसार मिलता है। तुम्हारा प्यार ओ बाबा सुखों का सार देता है। तुम्हारी याद में खुशियों का सब संसार मिलता है।
अब प्यारे bapdada से अलौकिक मिलन मनाने आओ चलें अपने सूक्ष्म वतन में। स्वयं को लाइट के फरिश्ते रूप में देखें और पहुंच जाएं फरिश्तों की दुनिया सूक्ष्म वतन में। महसूस करें बाबा फरिश्ते रूप में मेरे पास, मेरे बिल्कुल सामने बैठे हैं। बाबा के चेहरे पर दिव्य मुस्कान है। मैं फरिश्ता छोटे बच्चे की तरह बाबा के रूहानी नैनों को निहार रहा हूँ। जैसे एक बच्चा अपने पिता की गोद में जाते ही सभी बातें भूल जाता है, उसके सारे दुख दर्द समाप्त हो जाते हैं।
ऐसे ही मैं फरिश्ता बाबा की दृष्टि पाते ही निश्चिंत हो गया हूँ। मेरी सारी चिंताएं समाप्त हो गई हैं। कुछ सेकंड के लिए सब कुछ भुलाकर खो जाएं बाबा की याद में। फील करें, मैं फरिश्ता बाबा की बाहों में समा गया हूँ। और bapdada भी मुझे कह रहे हैं, मेरे मीठे बच्चे, मैं सदा तुम्हारे साथ हूँ। कितनी शांति, कितना सुख है बाबा की याद में। इसी शांति को तो भक्ति मार्ग में हम तरसते थे। इसी के लिए तो बाबा आपको ढूंढते थे। कितना सुख आज मैं आत्मा अनुभव कर रही हूँ। आत्मा सुख के, शांति के सागर में समा गई है। अनुभव करें बाबा के इस प्यार को। मेरा बाबा, मेरा बाबा, मैं बाबा का और बाबा मेरा। ना केवल सूक्ष्म रूप में पर स्थूल रूप में भी आपने मुझे दिया ही दिया है। पारलौकिक होते हुए भी आपने लौकिक पिता की तरह मेरी सभी जरूरतों को समझा है, पूरा किया है।
मैं कितना भाग्यवान हूँ। मेहनत कितनी थोड़ी सी की और प्रत्यक्ष फल कितना ज्यादा मिला है। शुक्रिया मेरे बाबा, शुक्रिया। शिक्षक रूप में भी आपने ज्ञान के खजाने से मुझे भरपूर कर दिया। त्रिमूर्ति त्रिकालदर्शी बाबा ने तीनों कालों का ज्ञान देकर सृष्टि के आदि मध्य अंत से मुझे अवगत करा दिया। मुझे स्वयं की पहचान मिली। अपने 84 जन्म पुनर्जन्म सब स्पष्ट हो गए। आपने मुझे तीनों लोकों का ज्ञान देकर मुझे मेरे घर, आत्माओं के देश, परम धाम घर की स्मृति दिला दी। संसार का बड़े से बड़ा विद्वान जिस पहेली का पार नहीं पा सका, आपने ड्रामा के इतने गहरे राज से सेकंड में पर्दा उठा दिया। मैं अति सूक्ष्म आत्मा और मुझ में 5000 वर्ष के चक्र का अद्भुत रिकॉर्ड। ये कैसा कुदरत का खेल है, ये कैसी ड्रामा की लीला है।
हे मेरे परम शिक्षक, अपने ज्ञान रत्नों से आप सदा ही मेरे रहनुमा बने रहे। मुझे व्यवहारिक और सांसारिक सभी समझ आपने दी। धन्य है ऐसे परम शिक्षक, धन्य है आपकी शिक्षाएं और धन्य हूँ मैं आत्मा जिसे यह शिक्षा प्राप्त करने का सौभाग्य प्राप्त हुआ।
बाबा तुम्हारी शिक्षाएं सदा है संग हमारे। बाबा तुम्हारी शिक्षाएं सदा है संग हमारे। चलते रहेंगे जीवन भर तेरी श्रीमत के सहारे। चलते रहेंगे जीवन भर तेरी श्रीमत के सहारे। बाबा तुम्हारी शिक्षाएं सदा है संग हमारे। बाबा तुम्हारी शिक्षाएं सदा है संग हमारे। ना दुख देना ना दुख लेना तूने हमें सिखाया है।
ना दुख देना ना दुख लेना, तूने हमें सिखाया है। शुभ चिंतक बन रहना सबका, तूने पाठ पढ़ाया है। शुभ चिंतक बन रहना सबका, तूने पाठ पढ़ाया है। अपकारी पर कर उपकार, यही है शब्द तुम्हारे। अपकारी पर कर उपकार, यही है शब्द तुम्हारे। बाबा तुम्हारी शिक्षाएं सदा है संग हमारे। बाबा तुम्हारी शिक्षाएं सदा है संग हमारे। निंदक को भी स्नेह देना, कहती तेरी वाणी है। कांटों को जो फूल बनाए, तेरी वो दिव्य कहानी है। निंदक को भी स्नेह देना, कहती तेरी वाणी है। कांटों को जो फूल बनाए, तेरी वो दिव्य कहानी है। तू रचता है उन गुणों का, जो सबसे है न्यारे। तू रचता है इन गुणों का, जो सबसे है न्यारे। बाबा तुम्हारी शिक्षाएं सदा है संग हमारे। बाबा तुम्हारी शिक्षाएं सदा है संग हमारे। सबके गुणों को तुम्हें उठाना, अवगुण किसी के ना अपनाना। सबके गुणों को तुम्हें उठाना, अवगुण किसी के ना अपनाना। गिरते हुए को गले लगाना, सबको ज्ञान की राह दिखाना।
गिरते हुए को गले लगाना, सबको ज्ञान की राह दिखाना। बजते रहेंगे इन कानों में तेरे ज्ञान नगारे, बजते रहेंगे इन कानों में तेरे ज्ञान नगारे। बाबा तुम्हारी शिक्षाएं सदा है संग हमारे, बाबा तुम्हारी शिक्षाएं सदा है संग हमारे। चलते रहेंगे जीवन भर तेरी श्रीमत के सहारे।
सतगुरु रूप में। जब मैं आत्मा इस संसार के दुखों में पूरी तरह उलझ चुकी थी, ऐसे समय पर आपने सतगुरु के रूप में मेरा हाथ थामा, दुखों रूपी दलदल से आपने मुझे निकाला। गुरु के रूप में आपने मुझ आत्मा की सारी मैल साफ की, मुझे फिर से चमका दिया, अर्थात मुझे मेरे अनादि गुणों में स्थित कर दिया, मुझे शुद्ध पवित्र बना दिया, वापस घर चलने के लायक बनाया। बाबा, आपने मेरे सभी पुराने स्वभाव संस्कारों का संस्कार कराकर मुझे शक्तिशाली आत्मा बना दिया। अपनी शक्तियों को भूले हुए हनुमान की तरह मुझे अपनी खोई हुई शक्तियों का एहसास करा दिया।
मुझे मेरी क्षमताओं का, सभी योग्यताओं का एहसास कराया। बाबा, आपका जितना भी शुक्रिया करूं कम है। सतगुरु के रूप में आपने मुझे गति सदगति के वर्षे का अधिकारी बना दिया। ऐसा सतगुरु जो सभी साधु संत गुरु महात्माओं की भी गति करने वाला है, उसने मेरा हाथ पकड़ा है, तो मैं कितनी भाग्यवान हूँ, कितने खुश नसीब हूँ। जितने भी अपने भाग्य के गुण गाऊं कम है। तुम मास्टर सर्वशक्तिमान हो, तुम विश्व कल्याणी हो। ऐसे श्रेष्ठ वरदानों से मुझे सजाकर मेरी अवस्था को उच्च बना दिया। मेरे आत्मविश्वास को जगा दिया। मुझे 21 जन्मों का भाग्य बनाने का आपने रास्ता दिखाया। आप तो इस संसार के सबसे बड़े गाइड हो बाबा। करोड़ों आत्माओं को आप घर का रास्ता दिखा रहे हो। संसार की सर्व आत्माओं को मुक्ति, जीवन मुक्ति का वर्षा दे रहे हो। आप ही मेरे सच्चे सच्चे सतगुरु हो। सतगुरु रूप में आपका एक एक वचन 100% सत्य है, जिसे संसार की कोई भी शक्ति टाल नहीं सकती।
आप मुझे अपनी उंगली पकड़ाकर कलयुग से सतयुग के रास्ते पर ले आए। वाह मेरे मीठे सतगुरु, वाह। वाह मेरे मीठे बाबा, वाह। वाह मेरे टीचर, वाह मेरे परम शिक्षक, वाह। शुक्रिया, शुक्रिया मेरे बाबा, शुक्रिया।
आपने बाबा हमें कितनी हंसी तकदीर दी, आपने बाबा हमें कितनी हंसी तकदीर दी। जिंदगी जीने की हमको एक नई तदबीर दी, आपने बाबा हमें।
आपकी नजरों से बाबा प्यार का अमृत पिए, आपकी नजरों से बाबा प्यार का अमृत पिए, सीख कर दुनिया से मरना आपके दिल में जिए। गम से गाफिल है फिकर की तोड़ हर जंजीर दी, गम से गाफिल है फिकर की तोड़ हर जंजीर दी। जिंदगी जीने की हमको एक नई तदबीर दी आपने बाबा हमें। क्या निराली शान है, दिल तख्त पर हमें रख लिया। क्या निराली शान है, दिल तख्त पर हमें रख लिया। खुद से ऊंचा मान देकर नाम दिल पर लिख लिया। ताज तख्त और तिलक की हमको अमर जागीर दी। ताज तख्त और तिलक की हमको अमर जागीर दी। जिंदगी जीने की हमको एक नई तदबीर दी आपने बाबा हमें।
शुभ कर्म की कलम से कल का लिखे इतिहास हम।